आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे आज Mahmud ऑफ Ghazni की। Mahmud of Ghazni Islamic invasion series है दोस्तों ये, जिसमें मैं पूरा मेडाइवल हिस्ट्री आपके सामने खोल के रख दूंगा, मजा आ जाएगी आपको। तो अभी हमने मोहम्मद बिन कासिम के बारे में जान लिया पहला लेक्चर, और अब हम Mahmud ऑफ Ghazni के बारे में जानेंगे। डेली मैं एक लेक्चर लेके आऊंगा। तो Mahmud ऑफ Ghazni जो है, हमने आपको बताया था कि जब मोहम्मद बिन कासिम आया था, कासिम <laughs> मोहम्मद बिन कासिम आया था, तो उसके 150 साल तक कोई आक्रमण नहीं हुआ था। लेकिन अब बदलेगा। राजपूतों ने और बाकी जितने राजा थे उन सब ने मतलब समझिए घेराबंदी कर दी, और बाद में अब्बासिद कैलिफेट ने बोल दिया कि भाई छोड़ दो, इस रीजन को ही छोड़ दो, नहीं हो पाएगा हमसे, चले गए वो। इधर पाकिस्तान एरिया में हिंदू शाही डायनेस्टी जो है वो वापस आ गई। लेकिन उसी समय दोस्तों एक आदमी आता है जिसका नाम है Mahmud ऑफ Ghazni, ठीक है, और इसने सब कुछ बदल दिया। क्या कहानी है चलिए देखते हैं। ये उस समय का भारत है, आप देख सकते हो। ये Ghazni तो हालांकि 1030 में मर गया था, लेकिन लगभग उस समय का भारत है। अच्छा, भारत की बात करें तो भारत का सबसे शानदार कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है, हमारा प्रहार बैच, आप इसको जरूर अवेल करें दोस्तों। ये हमारा UPSC का नया बैच है जिसमें हम लाइव क्लासेस दे रहे हैं, लाइव एंड रिकॉर्डेड है, मेरी पर्सनल गाइडेंस रहती है। अभी NCERT Geography History मैं दोबारा से अपडेट कर रहा हूँ, बहुत ही अपडेटेड लेक्चर्स हैं, इन सब पर्सनली हम ध्यान देते हैं। 2000 प्लस घंटे के सेशंस हैं, बहुत ही कम दामों में, तो फटाक से कोर्स को अवेल करिए और निकालिए आईएएस हमारे साथ। तो ये आप देख सकते हो, ये था उस समय का भारत। भारत काफी बटा हुआ था, है ना। 150 साल हो गए थे, 712 के बाद भारत ने कोई भी अटैक देखा ही नहीं, काफी वक्त भी हो गया था। लेकिन सेंट्रल एशिया में सब सही नहीं चल रहा था, वहां पे स्ट्रगल थी, लोग लड़ रहे थे, डायनेस्टीज लड़ रही थी। अफगानिस्तान जो आज का एरिया है उसमें एक जगह है Ghazni, वहां के ये कमांडर सुबुतगीन का बेटा, छोटा बेटा था Mahmud ऑफ Ghazni. अब हुआ क्या, एक दो नवंबर नौ सौ इकहत्तर में इसका जन्म हुआ, 971 में इसका जन्म हुआ, ठीक है। तो अब इसका जन्म होता है, पिताजी जो है वो बड़े बेटे को इस्माइल को राजा बनाते हैं, लेकिन 26 साल के Mahmud ऑफ Ghazni को ये एकदम बर्दाश्त नहीं होता है। पिताजी की मौत होती है, राजा इस्माइल, और वो विद्रोह कर देता है। Mahmud ऑफ Ghazni कहता है कि सत्ता तो हम ही लेंगे, और वो सत्ता लेता है, लोग भी उसको सपोर्ट करते हैं। इस्माइल को थोड़ा कमजोर माना जाता है। तो Mahmud ऑफ Ghazni 998 आते आते Ghazni का रूलर बन जाता है।
लेकिन वो यही नहीं रुकता, वो जाता है, धर्म गुरुओं का आशीर्वाद लेता है और उसके बाद आगे बढ़ता है, कांधार को अटैक करता है, सफारिद डायनेस्टी को खत्म करता है और धीमे धीमे अपने एरियाज को बढ़ाता है। पंजाब साइड आता है, एक अटैक होता है, उसमें वो सक्सेसफुल होता है। अब हुआ क्या कि जब वो पंजाब साइड आया हजार के आसपास, तब उसको ये लगा कि देखो हमको पैसे चाहिए और पैसे हमको हिंदुस्तान में ही मिलेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि उस समय हिंदुस्तान काफी हद तक बटा हुआ था, आप देख ही सकते हो, पालाज है, चालुक्याज है, चोल एकदम साउथ में है, इधर गुर्जर प्रतिहार है, यहाँ पे राजपूत है, तो यूनिटी बहुत ज़्यादा नहीं थी। फिर कहीं ना कहीं हमारे राजा घमंड में भी थे। देखिए इतने समय तक इन्वेजन देखा नहीं, बहुत प्रॉपर आर्मी राजपूतों को छोड़ के किसी की बहुत प्रॉपर आर्मी नहीं बनाई किसी ने। उन्होंने इंटेलेक्चुअल्स पे ज़्यादा काम किया, जैसे जैसे चाइना ने किया था जब चंगेज खान ने अटैक किया, कि वो ज़्यादा काम कर रहे थे किस पे, वो सॉफ्ट पावर बन रहे थे। भारत में भी यही काम चल रहा था, भारत में यूनिवर्सिटी बन रही थी, भारत में बहुत कुछ लिखा जा रहा था, भारत में बड़े-बड़े मंदिर बन रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक बहुत ही प्रॉपर आर्मी जो है, और जैसा कि हमने बताया एक सेंट्रलाइज यूज नहीं था, वो नहीं बन पाई। अब इधर Mahmud ऑफ Ghazni जो है वो लड़ ही रहा है, वो बचपन से लड़ रहा है, वो स्ट्रगल देख रहा है, क्योंकि सेंट्रल एशिया में लगातार स्ट्रगल चल रही है, और उसके साथ जो सैनिक है वो भी प्रॉपरली ट्रेंड है, कोऑर्डिनेशन की कोई कमी है ही नहीं। ये हिसाब किताब था। तो यहां पे आज का जो पाकिस्तान है वहां पे हिंदू शाही डायनेस्टी थी, ठीक है, हिंदू शाही डायनेस्टी जो है वो रूल कर रही थी, जयपाल जो है वो रूलर थे यहां के। तो अब हुआ क्या कि पहले तो ये पंजाब गया, पंजाब में इसने हमला किया और ये सफल हुआ। पाकिस्तान का जो पंजाब है, मतलब पाकिस्तान की दहलीज तक आए, सफल हुआ। उसके बाद अगले साल हजार दो के आसपास ये हिंदू शाही डायनेस्टी पे इसने हमला बोल दिया और बैटल ऑफ पेशावर लड़ी गई। अच्छा, यहां पे जो हिंदू शाही डायनेस्टी थी, जयपाल बड़े ताकतवर रूलर थे, लेकिन एकदम से अटैक हुआ तो वो नहीं झेल पाए। अब ऐसा बोला जाता है कि जयपाल को बंदी बना लिया था, लेकिन बाद में उनको छोड़ दिया गया था, तो गिल्ट के कारण उन्होंने सुसाइड कर लिया था, ये एक चीज थी। तो अब उनके बेटे आनंदपाल आए। अब आनंदपाल ने क्या कांड किया मैं आपको बताऊंगा। चार रीजन थे जो Mahmud ऑफ Ghazni भारत को इन्वेड करना चाहता था। सबसे पहले तो सुल्तान, भैया सुल्तान है, ईगो कि हम अगर सुल्तान बने हैं तो हमको अपने लोगों का ख्याल रखना है, एक्सपेंशन करना है। दूसरा, इस्लाम का प्रचार प्रसार, ये कट्टर मुस्लिम था और तगड़ा कि एक्सपैंड करो जितना हो सके, आइडल वर्शिप तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। तीसरा, रिसोर्सेज चाहिए थे इसको, इसको रिसोर्सेज चाहिए थे। कहां से खर्चा पानी लाएंगे भैया, कहां से पैसा लाएंगे? तो हमको भाई आ, मतलब चाहिए, बहुत कुछ चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, पैसा चाहिए, से लूट मार करो चाहे जो भी करो, लेकिन अल्टीमेटली हमको बहुत ज़रूरी है कि हम रिसोर्स जो है वो आ, उसको इकट्ठा करें। और चौथा, एक्सपेंशन, अपने किंगडम का जितना ज़्यादा एक्सपेंशन हो सके करना है, अपने आप को जितना ज़्यादा एक्सपैंड कर सकते हो कर लो। ये रीजंस थे। आया ये दंदनाते हुए। तो अब एक बार तो इसने हटा हरा दिया हिंदू शाही डायनेस्टी को, दोबारा आया ये, हर साल आता था, जब भी पैसे की कमी, ऐसा लगता था भारत एक बैंक है, आता था लूट के चला जाता था, यहां रहता नहीं था, ठीक है। तो अभी दोबारा आया। अब हजार आठ के पास पा, आसपास लाहौर में एक बैटल होती है। अब बहुत ध्यान से सुनिएगा बात। आनंदपाल ने, आनंदपाल को पता चल गया था कि बहुत दिक्कत है, पिताजी की मौत का बदला तो लेना है, तो आनंदपाल ने सारे राजाओं के साथ मिलकर कॉन्फेडरेसी बनाई, ठीक है। सारे राजाओं को साथ में ले आया आनंदपाल और बोले कि हम मारेंगे इनको चाहे जो हो जाए। अब आगे दिखाओ, और you won't believe, Anandpal इसमें सफल हो गए थे। लाहौर में जो बैटल लड़ी गई है, लगभग लगभग Mahmud ऑफ Ghazni को हरा दिया था। Mahmud ऑफ Ghazni हमेशा से ही उसकी सेना का जो बल था या सेना की जो संख्या थी वो कम थी। अब हुआ क्या कि यहां पे भारत की भारतीयों के पास थे वॉर एलिफेंट्स ढेर सारे, लेकिन मैंने क्या बताया है हमेशा जब भी मैंने वॉर्स के लेक्चर लिए एंशिएंट, वो भी मैंने उसमें यह बताया कि अगर वॉर एलिफेंट्स को आप काबू कर ले तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप काबू नहीं करें तो वो आपके आपके ऊपर ही भारी पड़ जाएंगे। अभी जब हम अगली बार Mahmud ऑफ घोरी को देखेंगे तब मैं उसके बत, उस, उसमें आपको बताऊंगा कि आखिर ऐसे क्यों है ये हिसाब किताब। तो अब लाहौर में हजार आठ के पास आसपास बैटल लड़ी गई। Mahmud ऑफ Ghazni परेशान कि यार ये तो हमको हरा रहा है, और आनंदपाल ने दौड़ा दौड़ा के मारा सबको। लेकिन वही चीज है कि war elephants, Mahmud of Ghazni को दिखे हाथी, उन्होंने कहा हाथियों पर वार करो, वो हो गए बेकाबू। प्लस अगेन कॉन्फेडरेसी में एक प्रॉब्लम होती है कि कोऑर्डिनेशन नहीं रहता है। जैसे Mahmud ऑफ Ghazni की प्रॉपर फौज थी, यहां पे राजपूत अलग तरीके से लड़ेंगे, आनंदपाल की हिंदू शाही जो अलग तरीके से लड़ेंगे, कोऑर्डिनेशन नहीं, ट्रेनिंग नहीं प्रॉपर, जिसकी वजह से आनंदपाल को हार झेलनी पड़ी। और यहां पे हिंदू शाही डायनेस्टी अल्टीमेटली आ गई Mahmud ऑफ Ghazni के पास। लेकिन ये यहां पे कभी रुका नहीं, इसने जहां जहां पे भी हमले किए वो वापस हिंदुओं को लौटा दिया और ये वापस चला गया, ठीक है, ये चीज है। फिर उसके बाद देखिए इसका मेन रीजन तो यही था कि खूब पैसा ले जाओ। अब इसने थोड़ा बोला कि चलो हम इंडो गैंजेटिक प्लेन्स आगे की तरफ और चलते हैं। अभी तक तो हम पूरे पाकिस्तान पर हमला कर रहे हैं जो आज का पाकिस्तान है, लेकिन अब हम आगे की तरफ जाएंगे। मुल्तान को इसने इन्वेड किया, पेशावर तो इसके पास आ ही गया था, पैसा लेके वापस चला जाता। हजार चौदह में थानेश्वर तक चला गया।
नागरकोट, थानेश्वर, नागरकोट। और 1018 में जो मथुरा पे हमला था वो बहुत ही डिजास्ट्रस था। 1015 में इसने कश्मीर पर हमला किया। संग्र-, राजा संग्राम थे उस समय कश्मीर के रूलर, तो वहाँ पे भी इसने जीत हासिल की। और लेकिन जो 1018 का मथुरा पे हमला था ना, वो बहुत ही ब्रूटल था। अल बरूनी, फिरदौसी इसी में तो थे, पोइट्स थे, तो सब लिखते हैं कि खत्म कर दिया। मतलब इतना समझ लीजिए कि मथुरा जो कि श्री कृष्ण की धरती थी, वहाँ पे ढेरों टेंपल थे, खूब सारे मंदिर थे, उन मंदिरों को तोड़ा। ये मुस्लिम ऑथर्स ने बाकायदा लिखा है। और बहुत सोना चांदी लूट के लेके गया और जला दिया। ऐसा बोला जाता है कि वो 20 दिन तक जलता रहा मंदिर। वो इतना भव्य मंदिर था मथुरा में, और मथुरा उस समय की रिचेस्ट सिटी थी। अब राजा भोज, जो कि एक राजपूत राजा, मूड खराब, उन्होंने कहा यह तो नहीं चलेगा। वापस जा रहा था Mahmud ऑफ Ghazni. अब Mahmud ऑफ Ghazni को पता था कि ये मैंने बहुत वैसे इसने मंदिर तोड़े थे, खूब पैसे लेके जाता था, लेकिन उसको पता था कि यहाँ पे मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। तो जब वो वापस जा रहा था ना, तो राजा भोज ने और राजपूतों के साथ मिलकर बोला कि इसको छोड़ेंगे नहीं, मारेंगे इसको। इसने रूट चेंज कर दिया, ठीक है। ये राजस्थान की ओर से पूरा रेगिस्तान होते हुए सिंध गया ये। अब बहुत सारे, बहुत सारे लोग मर गए, इसके बहुत सारे सैनिक मर गए, क्योंकि पता था कि राजा भोज बहुत मारेंगे, ये चीज है। वापस पहुँचा मथुरा, और यहाँ पे जब मथुरा को इसने जीता, फिर ये अगली बार आया, और फिर लेकिन अब 1025 में सोमनाथ का एक्सपेडिशन बहुत ही खराब रहा। भीम टू छोड़ के भाग गए और सोमनाथ के मंदिर को लूटा। अब सोमनाथ का मंदिर मुझे, हम सबको पता है कि सबसे ओल्डेस्ट टेंपल है सोमनाथ, और एकदम इसने लूट मार मचा दी। 17 बार इसने भारत को इन्वेड किया था, 17 बार। तो सोमनाथ मंदिर जब इसने लूटा तो शिवलिंग को भी ये लेके गया अफगानिस्तान। अब ये एक लेसन था कि देखो हमसे टकराना नहीं, ये चीज है। अब जब ये पता चला जाटों को, तो जाटों ने दौड़ा लिया इनको, बहुत मारा। जब ये वापस जा रहे थे तो जाटों ने बहुत मारा इनको, लेकिन ये किसी तरीके से पहुँचे अफगानिस्तान। अब जब 1027 में ये दोबारा आया यहाँ पे, तो इसने जाटों के साथ लड़ाई की और उनको भी पनिश किया। ये हिसाब किताब था पूरा का पूरा। तो Islamic invasion Mahmud of Ghazni ने सक्सेसफुली किया। Mahmud ऑफ मोहम्मद, Mahmud मोहम्मद कासिम आया, लेकिन वो इतना सक्सेसफुल नहीं रहा। लेकिन Mahmud ऑफ Ghazni यहाँ पे आया और जितनी बार आया वो अच्छा खासा खजाना लूट के गया। अगर उस समय भारत पूरा यूनाइट होता तो बहुत सही रहता, ये हिसाब किताब है। लेकिन आपको बता दूँ कि हमले भी बहुत हुए, मतलब Mahmud ऑफ Ghazni कई बार जा, जब जाट्स ने 1026 में हमला किया था, जब ये वापस जा रहा था, तो समझिए कि ये निपट ही गए थे Mahmud ऑफ Ghazni, किसी तरीके से बचे। 1030 में इसका खेल खत्म हो गया, 1030 आते आते खेल खत्म हो गया। अब उसके बाद इनके जो बोले कि चलो इस एक्सपेडिशन को कंटिन्यू रखते हैं, तो राजा सुहेलदेव आके खड़े हो गए। अब राजा सुहेलदेव ने यह बोला कि बस बहुत हो गया है, सबको यूनाइट करो। तो एक पूरी कॉन्फेडरेसी बनाई राजा सुहेलदेव ने। और जब Ghazni के बाद लोग आए तो बहुत मारा, बहुत मारा, बहुत मारा, समझिए, ठीक है। तो उसके बाद फिर अगेन 150 सालों तक आक्रमण नहीं हुआ। अगेन इस यहां पे जो आक्रमणकारी थे उन्होंने हथियार डाल दी कि भारत में आक्रमण करना ही नहीं है, ये हिसाब किताब। तो ऐसा नहीं है, देखिए आक्रमण होता है, होता है, लेकिन उसके बाद पलटवार भी होता है। तो यहां पे पलटवार भी भय, बड़ा भयानक था। अब इसके बाद जो बहुत बड़ा आक्रमण था वो होगा ग्यारह सौ इक्यानवे में Mahmud ऑफ घोरी का। पृथ्वीराज चौहान की बहुत बड़ी गलती कि Mahmud ऑफ घोरी को जिंदा छोड़ दिया, पड़ा हुआ था, वहीं गला काटते खेल खत्म। लेकिन युद्ध के नीतियों के खिलाफ नहीं है ये, छोड़ दिया। अगली बार आया वो और उसने भयानक तरीके से धोखा दिया। तो Mahmud ऑफ घोरी की बात हम अगले कल, कल करेंगे, सेशन 3 हम कल लेंगे, ठीक है। Mahmud ऑफ Ghazni के बारे में ये बोला जाता है कि देखिए बहुत सारे इसमें, अ, कमजोरियां पता लगी। Mahmud ऑफ Ghazni का इंपैक्ट ये था कि एक तो बहुत पैसा, बहुत पैसा मिला। जब मथुरा से ये सब लूट के गया था तो उसका बड़ा भव्य स्वागत हुआ, ठीक है। दूसरा इंपैक्ट ये रहा कि उस समय ये बोला जा रहा था कि राजपूतों को हराया नहीं जा सकता, तो इसने ये बताया कि नहीं, अगर प्रॉपर स्ट्रैटेजी से करो तो राजपूतों को हरा भी सकते हो आप, इधर से आ भी सकते हो आप, हमला भी हो सकता है। तीसरा, अ, ये, अ, क्या कहते हैं कि मतलब जो Mahmud ऑफ Ghazni था, ये जिस तरीके से आया था, ये तुरंत आया और तोड़ ताड़ के एकदम वापस चला गया। तो अब इससे ये हुआ कि जैसे Mahmud, Mohammad Qasim था, ठीक है, मोहम्मद बिन कासिम 712 में, इसका रूल बहुत टाइम तक चल नहीं पाया, ठीक है। लेकिन Mahmud ऑफ Ghazni जो है उसने यहां के लोगों को लिया। ऐसा बोला जाता है कि ऐसा नहीं कि Mahmud ऑफ Ghazni बहुत ही खराब था, उसको जो करना था वो करना था, कि वो एक राजा है, वो सुल्तान है, और एक कमांडर के रूप में उसने जो किया वो किया। हिंदू के लिए अभिशाप, इंटॉलरेंट बहुत ज्यादा, जहां पे भी जाता था भयानक कत्लेआम, लाशें बिछा देता था, गर्दनें कटवा देता था, ये हिसाब किताब।
तो एक नेगेटिव इंपैक्ट भी क्रिएट हुआ कि जो भी इस्लाम, इस्लामिक आक्रमणकारी आ रहा है बड़ा डेंजरस है। और उसी की वजह से यहाँ राजा सुहेल देव ने फिर एक पूरी कॉन्फेडरेसी बनाई कि अब दोबारा इनको आने ही नहीं देंगे, चाहे जो भी हो जाए। ये चीज है। बाकी यहाँ पे अपने लोगों को छोड़ गया था, अपने लोगों को क्या बोला कि जो हिंदू राजा है वही रूल करें। खैर वो तो खाली बस कहने की बात है, वो आया गया, उसको पता था बहुत समय तक यहाँ पे टिक नहीं पाएंगे, टिकना बड़ा मुश्किल होगा हमारे लिए क्योंकि बहुत लोग हैं यहाँ पे और मारेंगे हमको बहुत, तो इसलिए वो चला भी गया था, लूट के चला गया था। बट, uh, ये एक बहुत इंपैक्टफुल, बहुत ज़्यादा एक ऐसी घटना रही जिसने भारत के इतिहास को बदला। लेकिन इसके 150 सालों तक कोई आक्रमण हुआ नहीं। आपको लगता है कि आक्रमण नहीं, आप खुद सोचिए कि जब Mahmud ऑफ Ghazni ने ये एक मिसाल कायम कर दी कि भारत में आकर तुम आक्रमण कर सकते हो, तो कितने लोग आए होंगे आक्रमण करने के लिए, लेकिन कोई सक्सेसफुल ही नहीं हुए। राजा सुहेल देव का खौफ इतना ज्यादा हो गया था कि हालत खराब हो गई। और बाकी राजपूत रूलर्स भी जो थे, जो सेंट्रल एशिया में जो पालास थे, उन सब ने भी बोला कि अब कोई आ ही नहीं सकता, आके दिखाए बस। तो यहां पे बहुत ही ज्यादा बहादुरी से समझ ली कि मुकाबला हुआ, इसके बाद कोई अटैक नहीं होता 150 सालों तक। हथियार ही डाल दी कि छोड़ दो यार, रहने दो। तो अब Mahmud ऑफ घोरी की बात हम कल करेंगे। I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, तो फटाक से भाई इसको शेयर कर दो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।